बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजेगा आज मैं आपको बताऊंगी कैसा रहेगा आपका आने वाला सब्ता यानि कि 23 ओगस्ट से 29 ओगस्ट तक का टाइम आपका कैसा रहेगा आपकी जनम कि थी के अनवसार शुरू करते हैं पहले एक तारीक का देखते हैं एक मुलांक का देखते हैं जिनका जनम दिन एक तारीक को 10 तारीक को 28 तारीक को या 19 तारीक को होता है 110, 28 या 19 को होता है उनके लिए जो आने वाला हफता है कैसा रहेगा आपका जो ये हफता है ये अच्छा रहने वाला है जो options के बारे में आप सोच रहे हैं उन में से कुछ finalize हो सकता है अगर आप कुछ विचार विर्मश कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी यह हफता है आपका आपके काम बनने का जो भी आपके काम लटक रहे थे वो इस हफते बनने शुरू हो जाएंगे जहां भी उलजने थी उलजने खतम होनी शुरू हो जाएंगे बड थोड़ा रिष्टो में तनाव रह सकता है रिष्टो में आपका 23 से 25 ओगस तक का जो टाइम है फुर थोड़ा तनाव पुन रह सकता है बड उसके बाद आपको सपोर्ट मिलना शुरू हो जाएगा इनिशली थोड़ी बहस में पढ़ सकते हैं बड उसके बाद थोड़ा सा 25 ओगस के बाद से ताइम आपका अच्छा होना शुरू हो जाएगा बड काम के लिए समय अच्छा है हेल्थ वाइस थोड़ा सा स्ट्रेस जैसे मने बताया 23 ते 25 ओगस के भी स्ट्रेस बन सकता है हेल्थ पे भी उसका एफेक्ट आ सकता है बड करियर वाइस काम काजवाईस यह आपका जो मही यह हफता है यह अच्छा रहेगा अब देखते हैं कैसा रहेगा 2, मुलांख 2 के लिए ये सब्ता यानि कि जिनका जनम दिन 2 तारीक को, 11 तारीक को, 20 तारीक को या 29 तारीक को होता है उनके लिए जो आने वाला हफ्ता कैसा रहने वाला है आपको किसी फीमिल के थुरू पैसो की मदद मिल सकती है पैसों में growth का समय है आपकी job में जो आप काम करेंगे अच्छा करेंगे आपको सरहाना मिलेगी health wise लेकिन थोड़ा ध्यान रखने की जुरुत है कोई बिन बुलाया महमान health wise आ सकता है यानि कि कोई ऐसी problem जो आपने expect ना की हो वो आ सकते है तो health wise थोड़ा सा ध्यान दीजेगा किसी भी problem को हलके में मत लीजेगा थोड़ा ध्यान रखने का time है health wise relationship wise भी ये समय अच्छा रहेगा अपनों के साथ अच्छा समय बिताएंगे जो मन मुटाब है वो खतम हो जाएंगे और all over ये आपका हफता अच्छा है बट health wise आपको थोड़ा ध्यान देने की अपनी health पे जरूरत है जो आपके लिए lucky day रहेगा वो 27 और 29 रहेगी अब कैसा रहेगा तीन तारीक के लिए तीन मुलांग के लिए जिनका जो जनम दिन तीन तारीक को 12 तारीक को 30 तारीक को ये 21 तारीक को होता है उनके लिए हफता कैसा रहेगा आपका हफता बहुत अच्छा रहने वाला है किसमत आपका साथ देगी ये सफता जो भी planning थी वो successful हो जाएगी जो भी खाब देख रहे थे वो शुरू हो जाएगे कुछ YouTube चैनल खोलने की कोशिश कर रहे थे वो बन जाएगा कोई नया काम करने की कोशिश कर रहे थे वो हो जाएगा कोई videos डाल रहे हैं वो YouTube पे वो चल जाएगी ये जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी अच्छे से आपका काम होगा क्योंकि इतने कोई बड़ी बात नहीं रहने वाली ये हफता कुल मिला के दोर मुलांग के लिए अच्छा रहने वाला है आपके लिए जो तीन मुलांग के लिए सौरी अच्छा रहने वाला है आपके लिए जो लकी डे है डेट जो रहेगी वो रहेगी 28 और 29 August आप देखते हैं मुलांग 4 वालों के लिए कैसा रहेगा आने वाला हफता मुलांग 4 वालों आपका husband के साथ यानि की partner के साथ like partner के साथ 28 और 29 के बीच में थोड़े से जगड़े हो सकते हैं कई emotional level आपका low हो सकता है तो temporary phase रहेगा थोड़ा सा घबराएगा मत 28 और 29 को थोड़ी से आपकी argument हो सकती है बहस हो सकती है तो पहले ही उससे थोड़ा बच के रहेए 28 और 29 को थोड़ी बहस का time बन सकता है तो इसलिए अपने जितना हो सके negative सोच से बचे क्योंकि आप ज़ादा negative सोचेंगे इसलिए है आप react करेंगे और आपकी बहस हो सकती है तो पहले हो सके negative सोच से खुद को बचाईए आपका 27 तक time अच्छा है 28-29 थोड़ा सा disturbing days रह सकते है health wise आपके लिए अच्छा समय रहेगा जो भी दिक्कत आपको आ रही थी उसमें सुधार होगा health wise आपका सुधार का समय रहेगा career wise भी अच्छा रहेगा बस 28 और 29 औगस को थोड़ा सापको ध्यान रखना है हो सके तो negative सोच से बचना है आपके लिए जो lucky days रहेंगे lucky date रहेगी 24 और 25 औगस रहेगी अब देखते हैं मुलांग 5 वालों के लिए जिनका जनम दिन 5 तारीक को 5 तारीक को 14 तारीक को होता और 23 तारीक को होता है उनके लिए जो आने वाला हफता है ये कैसा रहेगा मुलांग 5 वालों आपको 26 औगस के बास पास कुछ breakthrough मिलेगा यानि 26 औगस तक थोड़ी सी energy उर्जा में कमी रह सकती है थोड़ा lazy रह सकते हैं थोड़ा सा आप धीली धीली रह सकते हैं उर्जा थोड़ी सी कम रहेगी पट 25-26 औगस के बाद या 26 औगस के पास life में थोड़ी सी तेजी आएगी जो काम है वो बनने शुरू हो जाएगी जो भी लटक रही थी चीज़ें आपकी अटक रही थी वो सब दूर हो जाएगी तो 26 औगस के बाद कोई break through आएगा एकदम से तेजी आएगी आपके काम में health भी आपकी अच्छी रहने वाली है और आपके relationship भी इस हफ़ते अच्छे रहने वाली है कुल मिलाकर अब देखते हैं मुलांक 6 वालों पर इनके लिए जो lucky day रहेगा lucky date है मुलांक 5 के लिए वो है 26 औगस्ट अब देखके मुलांक 6 वालों के लिए आने वाला हफता कैसा रहेगा यानि कि जिनका जनम दिन 6 तारीक को 15 तारीक को या 24 तारीक को होता है आपके लिए जो ये हफता कैसे रहने वाला है आपका हफता है celebration का आपका family के साथ time spend करने का है shopping जाने का है mall जाने की planning करें तो जा सकते हैं shopping करने का time है खरीदारी करने का time है खरीदारी लेकिन जादा मत कीजेगा थोड़ा जो पर्स हलका हो सकता है तो shopping का time है family के साथ shopping का time है कोई female के तुरू खुशी मिल सकती है कोई female अगर आपकी life में है उसके तुरू आपको कुछ खुशी मिल सकती है बात बन सकती है और relationship wise भी बहुत अच्छा time है जो couples हैं जो relationship में है उनके लिए भी time बहुत अच्छा रहेगा मिलने के ज़्यादा मौके मिलेंगे तो all over जो ये हफता है आपका अच्छा रहेगा shopping का time में आसपास घुनने भी जा सकते है छोटा मुटा travel भी हो सकता है बढ़ अच्छा कुल मिला के आपके लिए हफता रहेगा 16 तारीक और 25 तारीक होता है उनके लिए ये हफता कैसे रहने वाला है आपका 27, 28, 29 को थोड़ा तनाव बढ़ सकता है थोड़ा pressure रह सकता है आप लोगों की बातों को ज़्यादा सोच के अपने पर तनाव ले सकता है किसी की बाते बुरी लग सकती है थोड़ा pressure ले लेंगे काम का pressure भी आप पर बढ़ सकता है हो सकी तो अपने काम की pressure को लोगों के साथ बाटी सारा pressure अपने पर मत ले लेजिए आप जल्दी थोड़ा सा लोगों की बातों को बुरा माल लेंगे अपने career में, काम कार्ट में भी, office में भी boss की बातों को जल्दी दिल पर लगा लेंगे employees के साथ थोड़ी बहस हो सकती है तो जो आखरी के दिन है इस अफते के वो थोड़ा सा आपको तनाव आपका temporary थोड़ी दिल के लिए तनाव बन सकता है health आपकी अच्छी रहने वाली है जैसे मैंने बुला relationship में भी जो 27, 28, 29 का time है थोड़ा सा आपकी तनाव आ सकता है बट temporary तनाव रहेगा आपके लिए जो lucky date रहेगी वो 24 और 25 अगस्त रहेगी अब देखते हैं मुलांक आठ वालों के लिए कैसा रहेगा आने वाला हफता आपके लिए जो 23, 24 है थोड़ा सा बंदा-बंदा लगेगा थोड़ी बंदिशे लग सकती हैं आपको लगेगा आपके काम रुक रहे हैं बट 25 के बाद थोड़ा आपके लिए असान हो जाएगा मेहनत जादा लगेगी बट मेहनत का सफल सफलता भी मिलेगी तो 23, 24 को थोड़ी से रुकावटे लग सकती है थोड़ा परिशान हो सकती है आपको लगेगा कि आपके काम नहीं बंद रहे हैं आपको अपने में थोड़ी रुकावट लगेगी थोड़ी मुश्किले लगेगी पर टेंपरी एक दो दिन की बात है 23, 24 को थोड़ा सा आपको बंदा हुआ लग सकता है पर 25 तारीक से थोड़ा आपके लिए बेटर होना शुरू हो जाएगा मेहनत लगेगी पर मेहनत आपको रस्ता भी दिखाएगी कोई powerful इंसान आपको मदद कर सकता है जिसके जो power में है या जो आपके आसपास जो थोड़ा सा जिसमें थोड़ी power है या थोड़ी जिसमें strength है वो आपकी मदद करेगा इस हफते health आपकी अच्छी रहने वाली है relationship में भी मन मुटाफ खतम होने वाले है relationship में आपस में आप खुश रहेंगे बच्चो के थुरू आपको कोई खुशी मिल सकती है बच्चे आपकी बात इस हफते सुनेंगे तो relationship पच्चे रहेंगे पती-पतनी, husband, wife, बच्चो इन सब के साथ आपका जो relation अच्छा रहने वाला है बच्चो के थुरू कोई आपको अच्छी खबर मिल सकती है अब देखते है 9, जिनका 9 मुलांक है जिनका जनम दिन 9 तरीक को 18 तरीक को, 18 तरीक को यह 27 को होता है उनके लिए जो यह हफता है आने वाला वो कैसा रहेगा और मुलांक 8 के लिए जो लगी डे है वो 26 ओगस्त है अब बात करते हैं मुलांक 9 की मुलांक 9, 9 तरीक, 18 तरीक जिनका 27 को बर्डे होता है उनके लिए यह हफता कैसा रहेगा यह हफता है एक्षन लेने का मतलब जो भी सोचने का टाइम नहीं है बात कीजिए जहां जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते है अप्लाई कीजिए तो यह हफता एक्षन का है बैठने का नहीं है पेशन का नहीं है उस पर रियाक्ट करने का है उस पर एक्ट करने का है यह हफता आपके लिए अच्छा रहेगा आप अपनी family के साथ तहीं आसपास घूंबने जा सकते हैं outing हो सकती है family के साथ time spend करेंगे आप अपने माबाप से मिलने का मौका मिल सकते हैं जो लोग दूर रहते हैं भाई बेन आपस में मिल सकते हैं तो ये जो समय है आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आपकी life में stability आएगी but act, action का time है मतलब आपको action करने का है relationship में भी enjoyment का time है 9 वालों के लिए मुलांक, 9 वालों के लिए बहुत ही अच्छा हफता है आपके लिए जो lucky date है वो 24th or 26th August है मैं उमीद करती हूँ आप सबका जो ये हफता है सबता है, week है वो बहुत अच्छा रहेगा Thank you so much